Hello friends, स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करूंगा कि जब हम अपने घर में Soil filling कराते हैं या कुछ लोग इसको मिट्टी का भरान बोलते हैं या मिट्टी फिलिंग बोलते हैं, तो जब भी हम कभी अपने घर में कराते हैं तो उसमें हम पानी भी डालते हैं, जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हैं। दोस्तों यहाँ लोग कन्फ्यूज़ ये होते हैं कि पानी हमें कितने दिन डालना है, किस स्टेज में डालना है और कह सकते हैं कि मिट्टी हमारी किस तरह की होनी चाहिए और Soil filling करने का सही तरीका क्या होता है। दोस्तों आज मैं आपसे यही सब बातें इस वीडियो में करने वाला हूं, सो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक देखना है। उससे पहले मैं आपको मिट्टी के बारे में थोड़ा बता देता हूं। दोस्तों अक्सर होता है क्या है कि कुछ लोग, ज़्यादातर लोग खेत से उठाते हैं मिट्टी या किसी के प्लॉट से उठाते हैं, तो वहाँ पर आप दोस्तों ध्यान रखें कि जो हमारी मिट्टी है वो हमारी मिट्टी इस तरह की होनी चाहिए कि वहाँ पे कोई उसमें किसी तरह की पिन्नी वगैरह नहीं होनी चाहिए या कह सकते हैं कि घास वगैरह नहीं होनी चाहिए, ना ही कोई तालाब की मिट्टी होनी चाहिए क्योंकि वो चिकनी मिट्टी होती है। अब उसमें जब हम मिट्टी डाल देंगे तो हमें पानी डालना होता है। पानी हम इसलिए डालते हैं ताकि हमारा जो भी मिट्टी हमने फिल की है वो हम एक बार में तो कंपेक्शन नहीं कर सकते, तो उस वजह से हम उसमें मिट्टी डालते हैं, पानी डालते हैं ताकि हमारी जो मिट्टी है वो नीचे बैठ जाए और जहाँ जहाँ खाली जगह है वो फिल हो जाए। जैसे आप वीडियो में देखें कि पानी हमारा नीचे जा भी रहा है। तो दोस्तों ये जब जैसा लगे कि आपने एक कमरे में पानी डाला और वो अच्छे से फिल हो गया है, पानी डाल दिया है, तो उसको आपको चार से पाँच दिन तक छोड़ देना है। जब आप ऐसे छोड़ेंगे तो उसके बाद मतलब पानी डाल के रहने देना है और उसके बाद आप देखेंगे कि आ, हमारी मिट्टी जो है वो कहीं कहीं बैठ गई होगी। जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हैं कि कहीं वो plinth beam से नीचे बैठ गई है। तो ऐसे जब आप करेंगे तो मिट्टी हमारी जब जहाँ जहाँ बैठ जाएगी वहाँ वहाँ हमें फिर फिर से मिट्टी फिल कर देनी है और अच्छे से लेबल कर देना है कमरे को और उसके बाद फिर एक बार कंपेक्शन कर देना है और फिर से पानी छोड़ देना है। अब जब दूसरी बार जब आप पानी छोड़ेंगे तो होगा क्या कि जो हमारी मिट्टी है वो पूरे तरीके से नीचे पानी पी चुकी होगी और अच्छे से वो जब आ, सेट हो जाएगी तो हम उस पर कंपेक्शन करेंगे तो अच्छे तरीके से सेटलमेंट हो जाएगी। जब हमारा बेस मजबूत हो जाएगा मिट्टी से, उसके बाद ही हमें करना क्या है कि चाहे आप उसके बाद PCC करें या Brick ballast के टुकड़े डाल के उस पर PCC करें, ये सारी चीज़ें आप उस पर अप्लाई करें। नहीं तो होता क्या है दोस्तों, अगर पानी नहीं डालेंगे, अच्छे से सेटलमेंट नहीं करेंगे तो हमारा जो फ्लोरिंग है आप कुछ समय बाद देखेंगे कि वो कहीं कहीं से बैठने भी लगता है। तो ये सारी प्रॉब्लम आगे चल के आपको नहीं देखने मिलेंगी अगर आप पहले ही ये सब कर लेंगे। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी है। इनकेस कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट पर टाइप कर देना या फिर मेरे इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज कर देना। Thanks for watching video, मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो पर।